नमस्कार आज की वीडियों में बात करेंगे गंभीर समस्या के बारे में जिसका नाम है बेल्स पैल्सी ठीक है जिसका क्या नाम है बेल्स पैल्सी अब मैं इस समस्या को गंभीर समस्या क्यों कह रहा हूं इसको समझिए देखिए जो बेल्स पैल्सी होती है वो एक तरह की पै Paralysis, basically Paralysis जो होता है आपको पता है इसको में hindi में फालिज भी कहते हैं जब फालिज काटा है क्या फिर paralysis काटा है किसी बैक्ति को हो जाता है तो ऐसी situation में उसका जो आधा हिस्सा होता है body का, वो काम नहीं करता है या फिर वो कोई भी function परफॉर्म नहीं करता वो तरह से dead जैसी condition उसकी हो जाती है ऐसी ही condition basically bells palsy की जिस्वेशन में होती है या फिर कह सकते हैं कि bells palsy जो है वो भी एक तरह की paralysis की समस्या होती है लेकिन यह जो bells palsy है यह पूरी body में नहीं होती है यह सिर्फ और सिर्फ ब्यक्ति के face में होने वाली paralysis की समस्या है तो कह सकते हैं कि जो face में होने वाली paralysis की attack होता है या फिर face में होने वाला जो basically paralysis होता है उसको हम बोलते हैं bells palsy इसके अगर नाम की बात करें तो bells का मतलब होता है घंटी आपको पता है घंटी लटकी हो इसी होती है और पैलसी का मतलब होता है पैरालिसिस तो बेसिकली यह जो समस्या है इसमें होता क्या है कि जब फेस में किसी ब्यक्ति के फेस में जब पैरालिसिस का अटाइक हो जाता है तो ऐसे में उसकी जो इसकिन होती है क्योंकि आध liپsz होते हैं लटक जाते हैं कान रोटक जाते हैं चीन का हिस्सा बिस इसे बिग ह efect एंग स्चया बीक्रांट करसे हो रता है तो जब भी वेक्ति बोलता है पिर बोल नहीं कि जो कोशिज करते हैं तो ऐसी सीचुएशन में उसका आधा हिस्ससा ही कांध इसके फेस के आधे हिस्से में ही मूवमेंट होती है उसके आधे हिस्से में मूवमेंट होती है बाकी के आधे हिस्से में मूवमेंट नहीं हो सकती है इसके अगर सिम्टम्स की बात करें कि क्या क्या लक्षर सहीर में दिखाई देते हैं तो सबसे पहला लक्षर तो यही आता ह कि जो व्रतिक होता है उसका face लटक जाता है उसके chin उगय लटक जाते है उसकी lips लटक जाते हैं ठीक है और जो दूसरा symptom आता है उसकी जो आखे होती है एक side के आख तो बिल्गी स्वस्त होती क्योंकि आधे हिस्से में कुछ ब्यक्ति सुननभी नहीं पाता है उसे कान में जादा शुरू कर देती है या फिर 합니다 को केश में वहiktी सुन्हें नहीं पाता है उस कान से साथ ही साथ आपका जो जबड़ा होता है यानि कि जिस व्यक्ति को Winds29 का अटाएक आता है उसका जो जबड़ा होता है उस इससे का बेसिकली उसमें बहुत जादा पेन या भी बहुत जादा डर्द भी फील होता है तो ये तो बात होगा इसके symptoms के बारे में कि क्या क्या सिम्टम से आफ़ी क्या क्या लग छण बेसिकली Bells Palsy की situation में आता है दिखे जब ये Bells Palsy का attack आता है जिस दिन इसका attack आता है उससे लेकर के 6 days तक ठीक है 6 दिन तक इसका जो है ये धीरे धीरे कम होना सुरू हो जाता है यानि कि इसकी स्थिती में सुधार आना सुरू हो जाता है और अगले 6 months में बेसिकली अगले 6 months में ये जो समस्या है ये पूरी तरह से बिक्ति के अंदर से automatically ही खतम हो जाती यानि कि ये जो Bells Palsy की situation है अगले 6 दिन से इसकी समस्या में कमी आने लगती है यानि कि ये धीरे धीरे recover करने लगता है और अगले 6 महिने में खुद बाखुद ठीक हो जाता है लेकिन कुछ केसे में ऐसा भी देखा गया है कि बेक्ति के अंदर lifetime तक Bells Palsy के समस्या बनी रही है ठीक है तो ये तो बात हो गए इसके symptoms के बारे में और कितना दिन भी ये ठीक होता है अब अकले दें इसके causes के बारे में कि basically किन कारणों की वज़े से या फिर किन causes की वज़े से Bells Palsy ये सी गंभीर समस्या हमें हो जाती है फिर किसी बेक्ति को हो जाती है देखे उसके कारणों के बारे में या फिर उसके causes के बारे में समझने से पहले हमें ये समझना होगा कि paralysis basically होता क्या है या फिर paralysis cardiac हमें आता क्यों है या फिर किसी बेक्ति के अंदर paralysis cardiac basically आता क्यों है आप सभी जानते हैं कि हमारे जो body होती है वो हमारे brain से control होती है जिसकी स्थिति हमारे सर में होती है ठीक है हमारे सर में जो दिमाग होता है उसी की माध्यम से हमारे body के जितने भी organ से वो सारे control होते हैं चाहे वो indirectly हो चाहे वो directly हो तो ऐसे करके उसको control करने के लिए एक तरहें की cells, एक तरहें की specific cells होती हैं, जुनको बोलते हैं nerve cells, basically उनका structure कुछ इस तरहें का होता है, इस तरहें के कुछ cells होती हैं, जो हमारे brain से लेकर के हमारे जितने भी body part है, या हमारे cell में जितने भी organ है, उन सबसे जूड़ी रहती हैं और यहां से सूचनाओं का आदान प्रदान हमारे मस्तिस्क से होता रहता है, यानि की अगर किसी body organ में basically मान लिजए, अगर मैंने अपने हाथ में एक सुई चुभाई तो ऐसे में जो दर्द फील होगा, उसका तुरंथी message यह जो cells होती हैं, basically इनको बोलते हैं nerve cells, चीक है, यह जो nerve cells होती हैं, उसकी सूचना तुरंथी दिमाग को देती हैं और हमारे दिमाग को पदल जाता है कि किसी particular जगह पे सुई चुभाई जा रही है, या पि जो हमें कभी मच्छर काटता है, कोई चीह हमें irritate करता है, हमें जब कहीं चोट लग जाती है, तो ऐसे में हमारे brain को सूचना देने का काम यही nerve cells करते हैं, साथी साथ हमारी body में जो भी movement होता है, muscle का contraction होता है, muscle की जितने भी movement होते हैं, बेसिकलि हम हाद उपर नीचे कर रहा हूं, तो यह सब सारी चीजें मेरे brain के माध्यम से, आप हमारे brain के माध्यम से, इस nerve cell के माध्यम से basically control होती हैं, कर जाता है, या फिर आधा हिसा basically unsensitive हो जाता है, या फिर उसके अंदर sensitivity खतम हो जाती है, ठीक है, तो इसी condition को हम बोलते हैं, paralysis, ऐसी ही समस्या basically bell's palsy की situation में होती है, ऐसे में होता क्या है, कि जो nerve cells हमारे face में मौझूर होती है, वो आधे हिस्से की अच्छा, यह जो paralysis की समस्य होती है, वो आधे हिस्से में इसलिए होती है, क्योंकि हमारी जो body है, दो हिस्सों में divided होती है, उसमें symmetry होती है, आधा हिस्सा left side का, आधा हिस्सा right side का, जो mechanism होता है, बोडी का, वो दो पार्ट में basically divided होता है, यह जो बोडी होती है, वो function करती है, तो ऐसे में जब दी palaces करना बंक करता है दूसरा हिस्था insein half यह देव मोजोथ में अगर इनके अंदर किसी तरह का इंफ्लमेशन आ कि किन वजहों से किसी बेक्ति के सरीर में हो जाती है लेकिन इसके कुछ other risk factor भी देखे गए हैं जिनकी वजह से काटा है किसी बेक्ति के अंदर आ जाता है उसमें पहला जो risk factor आता है वो आता है diabetes ठीक है diabetes के बाले में आप सभी को पता है कि diabetes जब किसी बेक्ति के हो जाता है तो ऐसे में उसके अंदर insulin की मात्रा कम हो जाती है जिसके वजह से जो वो सुगर का जाता है जिसके वजह से हमारी बॉडी में बहुत सारे ओर्गन खराब होने लगते हैं ऐसे में जब diabetes की समस्या किसी बेक्ति के अंदर होती है उसका diabetes ज्यादा बढ़ा रहता है यानि कि उसके अंदर insulin का लेबल बहुत कम हो जाता है सुगर glucose का लेबल जाना हो जाता है तो ऐसे situation में वो जो blood में घुला हुआ जो glucose है वो हमारी nerve cells तक आएगा और nerve cell को damage कर सकता है जिसकी वजह से basically किसी बेक्ति के अंदर balance-pathic situation देखे जा सकती है साथी साथ ये समस्या pregnant woman के अंदर भी हो जाती है बेसिकली ये जो समस्या है pregnant woman के third trimester के अंदर ठीक है जिसकी वजह से भी nerve cell का damage होना स्वभाविक है और ऐसे cases में बहुत जादा chances बन जाती है balance-pathic के होने की साथी साथ आपका जो pp level है अगर वो high रहा तो उसकी वजह से भी nerve cell damage हो सकती है और आपको कहीं न कहीं bels pelsi या किसी बेसिकली बेसिकली उसकी बाड़ी में बन सकती है तो ये कुछ risk factor है जिनकी वजह से bels pelsi की समस्या किसी बेसिकली के अंदर हो जाती है अब बात आती सके diagnosis के बारे में कि इसका diagnosis किस ताएं से करते हैं या फिर doctor के पास जो हम जाते हैं तो वो कैसे पता करते हैं कि आपके अंदर bels pelsi की समस्या है या फिर नहीं है देखिए इसके diagnosis के वैसे तो specific कोई test नहीं है आपके specific किसी तरह की कोई जांच नहीं है जिसके माध्यम से bels pelsi का test किया सके लेकिन इसके कुछ basic से जांच है जैसे की EMG किया आ सकता है EMG का मतलब होता है electromyography एक तरह की scanning होती है जिसके माध्यम से आपकी जो nerve cells होती है basically उसको scan करके देखा जाता है कि nerve cell में किसी तरह का inflammation या फिर किसी तरह का damage तो आया है या फिर नहीं आया है तो basically EMG या फिर electromyography के माध्यम से Bells Palatica test किया आता है साथी साथ इसमें कुछ blood test भी हो सकते हैं ठीक है कुछ blood test भी कराया जा सकते है basically doctor के थुरू और आपका MRI भी basically MRI भी basically किया जा सकता है ठीक है magnetic resonance imaging की जो condition होती है इसके माध्यम से आपकी एक scanning की जाती है उसके माध्यम से आपके body में nerve cell कितनी damage हुई है इसमें से किया जा सकता है ठीक है अब बाताथ इसकी treatment के बारे में कि basically इसका treatment किस तरह से कर सकते हैं या फिर इसका इलाज संभो है या फिर नहीं है देखिए आप सभी को पता है कि paralysis का इलाज आज के समय में पूरी तरह से संभो है चाहे वह ऐलोपैथिक की बात करने में किसी की बड़ाई नहीं कर रहा हूं लेकिन होमेथिक में इसका इलाज बहुत अच्छा है बहुत आराम से इस समस्या पूरी तरह से खतम हो जाती है ठीक है अगर आपको instant relief चाहिए जैसे माल लिए किसी को paralysis का अटक जस्ट आया है तो ऐसे मैं ऐलोपैथिक एंजेक्शन कुछ आते हैं वो आपको दिये आते हैं और वो कुछ medication के माध्यम से और कुछ physical therapy के माध्यम से भी इसका treatment बेसिकली किया जा सकता है तो हम यह कह सकते हैं कि पालसी को पूरी तरह से treat किया जा सकता है आज के समय में ठीक है एक और बात कि जो paralysis की समस्या होती है ऐसे में बहुत से लोग पहले तो ऐसा होता था कि जारफुक के चक्रम पढ़ते हैं जब किसी को फालीज का अटाइक हो जाता था तो ऐसे में जारफुक का सहारा लेता था पानी ठुका के लाते थे बहुत सारी चीजें वो करते थे तो आप ऐसे चीजें में ना पढ़ें अगर आप वो कोई ऐसा कहता है तो बिल्कुल भी ऐसा ना करें क किसी सिचुएशन जाना क्रिटकल हो सकती है जैसे ही किसी बेक्टिकर पैलेसिस का टाइक होता है या फिर बेल्स पैल्सी का टाइक आता है तो ऐसे में तुरंत ही आप डॉक्टर के पास जाएं डॉक्टर आपको इंस्टेंड रिलीफ के लिए बेसिकली कुछ मेडिकेशन चाहे वो इंजेक्शन के माद्यम से होगा या फिर टैबलेट के माद्यम से हो सकता है तो आपके अंदर इसके लिए तुरंत ही रिलीफ मिलेगा और धीरे-धीरे आपकी मेडिकेशन चलती रहेंगी और कुछ एकसाइज करते रहेंगे तो धीरे-धीरे से ये समस्या पूरी लिए पर नही चाहेंब, विडियोम से शेथे बिजय की आइबाने को सकते था हिनल से हैं तो पूर से इंटिर्शन के लिएकार प्लीम से ले हैं तो न्यूस्टे में। सब तक के लिए जय हिंद। थैंक यू